दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको चंपत राय के बारे में बताने जा रहे हैं, जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी मंदिर आंदोलन को समर्पित कर दी। इस वक्त पूरे देश में अयोध्या में होने वाले राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा को लेकर एक अलग ही जश्न का माहौल नजर आ रहा है, जहां कई सालों का इंतजार जाकर अब खत्म होता देखकर भारतवासी की आंखों में बस एक ही चेहरा है और वह बस अपने रामलला को देखने का है। अब जब राम मंदिर का यह सपना सच हो रहा है तो उन सभी चेहरों को याद किया जा रहा है जिन्होंने इसके लिए कई कुर्बानियां दी और काफी लंबे समय तक संघर्ष किया। उसी में एक नाम चंपत राय का है। लंबे समय तक विश्व हिंदू परिषद से जुड़े रहने वाले चंपत राय ने 2020 में श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट का महासचिव का जिम्मा उठाया था। चंपत राय एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने हमेशा से ही राम मंदिर के मुद्दे को लेकर बेबाकी से अपनी बात रखी, फिर चाहे केंद्र में किसी की भी सरकार क्यों ना हो, वह कभी अपनी बातों से पीछे नहीं हटे। यही वजह है कि उन्हें कई बार इसकी सजा भी भुगतनी पड़ी। 1946 में यूपी के बिजनौर में जन्म लेने वाले चंपत राय बचपन से ही राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से प्रभावित हो गए थे। उन्होंने रसायन विज्ञान की पढ़ाई की और इस जिले के धामपुर में स्थित आश्रम डिग्री कॉलेज में प्रोजेक्ट प्रोफेसर के रूप में काम किया। बाद में उन्होंने संघ के विचारों का प्रचार प्रसार करना शुरू कर दिया और फिर संगठन के लिए काम भी किया। जब देश में आपातकालीन लागू हुआ था, उस वक्त राम जन्मभूमि आंदोलन के सिलसिले में उन्हें गिरफ्तार किया गया था और लगभग 18 महीने तक चंपत राय यूपी के अलग-अलग जेल में बंद रहे थे। पर जब उन्हें जेल से रिहा किया गया तो वह घर जाने के बजाय विश्व हिंदू परिषद का हिस्सा हो गए। इसके बाद उन्होंने इस परिषद के लिए काफी अहम भूमिका निभाई। साल 2019 में जब राम मंदिर को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया था, तब चंपत राय को एक अहम भूमिका सौंपी गई, जिसे उन्होंने बखूबी निभाया। मौजूदा समय में देखा जाए तो राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा से जुड़े कार्यक्रम को लेकर कौन आ रहा है और कौन नहीं, इसके साथ ही साथ कार्यक्रम कब तक चलेगा, अतिथियों के लिए क्या व्यवस्था है और आम लोगों को दर्शन करने के लिए कब मौका मिलेगा, इन सभी मुद्दों पर चंपत राय ने खुलकर चर्चा की। ऐसी और जानकारी के लिए देखते रहें अच्छा जी डॉट कॉम।